आखिर क्यों होता है हमें High BP की समस्या? क्या है ये High BP, जिसे कि हम High blood pressure के रूप में जानते हैं? क्यों होता है ये High BP? मैं आपको नौ ऐसे कारण बताना चाहता हूँ आज इस वीडियो में, जिसके कारण हमें High BP की समस्या होती है। आज अगर देखा जाए, लगभग 80 परसेंट लोगों को High BP का समस्या है, जिनको, जिनका उम्र 30 वर्ष से ऊपर है। तो ये एक बहुत खतरनाक और बहुत कॉमन डिजीज़ हो चुका है। आइए देखते हैं कौन कौन से वो कारण है जिसके वजह से हमें High BP का समस्या होता है। High BP होने का सबसे जो मुख्य कारण है वो है स्ट्रेस, तनाव, चिंता। अगर आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं, आपका वर्क प्रेशर के कारण या रिलेशनशिप प्रॉब्लम के कारण और भी कई कारणों से हमें तनाव होता है, स्ट्रेस होता है और इस स्ट्रेस के चलते हमें High BP हो सकता है। नंबर टू, स्लीपलेसनेस। अगर आपको नींद अच्छी तरह से नहीं आती है, रात को अगर आप ठीक प्रकार से नहीं सो पाते हैं तो भी आपको हाई प्रेशर हो सकता है। नंबर थ्री, अगर आप बहुत गुस्से में रहते हैं, आप अपने गुस्से को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं तो भी आपको High BP का समस्या हो सकता है। नंबर फोर, वायु बढ़ जाने से High BP हो सकता है। नंबर फाइव, पित्त के बढ़ने से भी देखा गया है आमतौर पर कि आपका High BP का जो है, जो High BP अचानक बढ़ जाता है। नंबर सिक्स, अगर आपका वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, आप ओबेसिटी के शिकार हैं, आप मोटापे के, मोटापे का शिकार हैं और आपका जो वज़न है वो आमतौर पर नॉर्मली जितना होना चाहिए आपके वेट के हिसाब से, बीएमआई के हिसाब से जितना होना चाहिए उससे ज़्यादा है, तो भी आपको High BP का समस्या हो सकता है। आप कोई भी एज में हो, आपको High BP हो सकता है। नंबर सेवन, आपका अगर ब्लड फ्लो ठीक प्रकार से नहीं हो रहा है, आपके शरीर के अंदर अगर ब्लड का जो सर्कुलेशन है वो अगर ठीक प्रकार से नहीं हो पा रहा है तो भी आपको High BP का समस्या हो सकता है। नंबर एट, अगर आपका शरीर में कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ने के कारण भी High BP का समस्या हो सकता है। और number nine, which is most important, that अगर आपका शरीर में हार्ट, लीवर या किडनी डिसफंक्शन हो रहा है, मतलब ठीक प्रकार से काम नहीं कर पा रहा है, तो भी आपको High BP का समस्या हो सकता है। High BP का समस्या होने के ये सारे कारण मैंने आपको बताए। इनमें से कोई भी एक कारण अगर आपके शरीर में हो रहा है, अगर कोई भी एक प्रॉब्लम आपको शरीर में हो रहा है तो आपको High BP का समस्या हो सकता है। इन समस्या से जूझने का, इन समस्या का निदान करने का सबसे जो आसान तरीका है वो है प्राणायाम। प्राणायाम के सहायता से हम अपने शरीर से High BP का जो समस्या है वो पूरी तरह से दूर कर सकते हैं, परमानेंटली क्योर कर सकते हैं। सिर्फ हमें ठीक प्रकार से उचित तरीके से हमें प्राणायाम करते रहना चाहिए और सभी प्राणायामों से जो सबसे जो बेहतर और जो सबसे कारगर जो प्राणायाम है वो है Anulom vilom, जिसे जिसे कि हम नाड़ी शुद्धिकरण प्राणायाम के नाम से भी जानते हैं। तो इस प्राणायाम को करने से, नियमित रूप से करने से हमारा जो High BP का जो समस्या है वो पूरी तरह से ठीक हो सकता है।